2014 में जब भाजपा चुनाव प्रचार कर रही थी तो अच्छे दिन की बात हुई, सुशासन की बात हुई, ये कहा गया कि लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन जो है वो सुधारी जाएगी देश भर में, और यही हाल उत्तर प्रदेश के चुनावों में भी देखने को मिला। Adityanath ने जब चुनाव प्रचार शुरू किया तो इस बात से शुरू किया कि उत्तर प्रदेश में गुंडा राज है, उसे खत्म किया जाएगा। पर आज हमें देखने को मिल रहा है कि फर्जी एनकाउंटर्स हो रहे हैं, लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन बहुत ख़राब है। जो मुजफ्फरनगर राइट के एक्यूज्ड हैं उनसे केसेस हटा, उन पर से केसेस हटा लिए गए हैं। इन्हीं सब मुद्दों पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ उर्मिलेश एक बार फिर से मौजूद हैं। उर्मिलेश, न्यूज़ क्लिक में आपका स्वागत है। ये जो फर्जी एनकाउंटर हो रहे हैं वहाँ से शुरुआत करते हैं। ऑलमोस्ट सौ से अधिक एनकाउंटर्स, और पुलिस पकड़ती है, पूछती भी नहीं है, कोई पुराना रिकॉर्ड भी नहीं है, बस मार दे रही है। ये दर्शा क्या रहा है? क्योंकि एक भय का जो माहौल क्रिएट करने का कोशिश किया जा रहा है वो तो कोई क्राइम को और लॉ एंड ऑर्डर को सही करने का सोल्यूशन तो है नहीं।
देखिए, दुनिया भर में और ख़ासकर जो भारत के बारे में कानून व्यवस्था की जिनकी विशेषज्ञता है, समाजशास्त्री हों या रिटायर्ड पुलिस ऑफिशियल्स हों, सिक्योरिटी एक्सपर्ट्स हों, ये सभी मानते हैं पूरी दुनिया भर में और भारत में भी कि भाई रूल ऑफ लॉ को अगर आप इग्नोर करते हैं या रूल ऑफ लॉ को स्वयं अगर आप फॉलो नहीं करते हैं और आप गवर्नमेंट मशीनरी हैं तो आप कानून व्यवस्था को स्थापित नहीं कर सकते। ऐसा नहीं हो सकता है कि स्टेट मशीनरी या स्टेट की एजेंसी स्वयं आपराधिक ढंग से काम करना शुरू कर दें और फिर वो अपराध को ख़त्म कर दें। ये तो अद्भुत लॉजिक है जो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने और उत्तर प्रदेश के जो सत्ताधारी दल हैं उसके नेता दे रहे हैं और देते रहे हैं। अभी जैसे उन्होंने कहा पहले कि जो ठीक नहीं, ठीक से नहीं रहेगा उसको हम ऊपर भेज देंगे, यमराज के यहाँ भेज देंगे, कौन क्या क्या, क्या कोई या तो जेल में रहेंगे या तो ऊपर जाएंगे, इस तरह की भाषा का इस्तेमाल उन्होंने सत्ता पाते ही कही और वो दिखाई भी पड़ने लगा। देखिए, अभी हाल तक जो मेरे पास आंकड़े हैं, आपने कहा सैकड़ों इनकाउंटर, बात सही है, 43 किलिंग तो रिकॉर्डेड है और ये मार्च के पहले सप्ताह की बात मैं कर रहा हूँ। 43 किलिंग्स, इसमें अनेक किलिंग्स ऐसी हैं जो बिल्कुल इनोसेंट लोग हैं, जिन पर एक भी केस नहीं है उत्तर प्रदेश में। और दूर की बात छोड़िए कि जो उत्तर प्रदेश के सुदूर इलाके में सेंट्रल UP, ईस्टर्न UP, रुहेलखंड, बुंदेलखंड, आप नोएडा के ठीक बगल में एक लड़का मारा गया, उसका नाम था सुमित। सुमित गुजर कम्युनिटी का एक लड़का था, साधारण परिवार का, उसको किसी दूसरे सुमित के नाम पर मार डाला गया। बाद में मारे जाने के बाद पता चला कि भाई जिस सुमित को मारने की योजना पुलिस बना रही थी, जो स्वयं भी एक इलीगल काम था, अवैध, अनकॉन्स्टिट्यूशनल, इलीगल, वो काम एक इनोसेंट लड़के पर उन्होंने इनेक्ट किया या उसको लागू किया। तो ये तो हादसा उत्तर प्रदेश में हो रहा है और जितने लोग मारे गए हैं अब तक, उसमें मेरी जानकारी के हिसाब से 95 परसेंट एस सी एस टी ओबीसी या माइनॉरिटी कम्युनिटी के हैं। तो ये अपने आप में साबित करता है कि किस तरह के लोग निशाने पर हैं और आपराधिक चरित्र किनका पेंट किया जा रहा है। दूसरी बात देखिए, जहाँ तक है उत्तर प्रदेश में या दूसरी स्टेट में भी, जो खासकर सत्ताधारी दल जो केंद्र में है उसके जो रूल्ड स्टेट्स हैं, वहाँ कानून व्यवस्था के बारे में एक अजीब तरह का नैरेटिव है। अभी उदाहरण के तौर पे देखिए, जेएनयू में जो इतना बड़ा मचा हुआ है, एक बड़ा सवाल उठा हुआ है कि विश्वविद्यालय को कैसे बचाया जाए। और ये सिर्फ जेएनयू का सवाल नहीं है, पूरे देश के विश्वविद्यालयों का सवाल है। जिस तरह से हायर एजुकेशन को पूरी स्टेट मशीनरी चौपट कर रही है, बासठ विश्वविद्यालयों को स्वायत्तता देने के नाम पर वो एक तरह से राज्य यानी स्टेट का जो भी सपोर्ट होना चाहिए उसको विड्रॉ कर रही है, एक तरह से निजी क्षेत्र के हवाले कर रही है, एक तरह से डिस्पॉट बैठा रही है यूनिवर्सिटी में वाइस चांसलर के नाम पर। उसके खिलाफ प्रोटेस्ट था कल, और प्रोटेस्ट पर जिस तरह से लाठीचार्ज हुआ, जिस तरह से वाटर कैनन का इस्तेमाल हुआ, जिस तरह पुलिस कांस्टेबल औरतें या पुरुष जो भी पुलिसकर्मी थे वो बच्चियों का, बच्चों के पढ़ने वाले टीचर्स पर, पत्रकारों को, एसटी की पत्रकार घायल हुई है, तो इस तरह का अटैक किया दिल्ली राजधानी में।
पत्रकारों का।
लेकिन दूसरी तरफ हम क्या देखते हैं कि भागलपुर बिहार में एक केंद्रीय मंत्री जो दिल्ली में है, केंद्रीय राज्य मंत्री हैं, बिहार से आते हैं, भागलपुर से, बक्सर से चुने गए हैं, उनका बेटा बाकायदा वहाँ पर बगैर पुलिस परमिशन के जुलूस निकालता है। वो जुलूस 15 किलोमीटर लंबी दूरी तय करता है, वो सेंसिटिव एरिया से गुजरता है, वहाँ पर प्रोवोक प्रोवोक करने वाले नारे लगाए जाते हैं, वहाँ पर दंगा मचाते हैं और उसमें कई लोग घायल होते हैं, एक पुलिसकर्मी भी घायल होता है, लेकिन कोई गिरफ्तारी नहीं, कोई वाटर कैनन नहीं, कोई लाठीचार्ज नहीं, उन पर नामजद एफआईआर है, एक भी गिरफ्तारी अब तक नहीं हुई है, कई दिन बीत चुके। और दूसरी तरफ एफआईआर वहीं पर लोगों के खिलाफ हुए जो बैकवर्ड कम्युनिटी के हैं, जो माइनॉरिटी कम्युनिटी के हैं, यानी दोनों को, दंगाई को और जो दंगे के विक्टिम हैं उनको बराबरी में खड़ा कर दिया गया। तो इस तरह का जो मचा रखा है कानून व्यवस्था का, ये जो इनका सोच है, इनका जो पूरा नज़रिया है, वो एक फासिस्ट नज़रिया है। मुझे इसमें कोई शक नहीं है कि इतना हम लोग जब एक जर्नलिस्ट के तौर पे सोचते थे कि आ, क्या ख़तरे हैं देश की डेमोक्रेसी पर इन इनके आने से, लेकिन मुझे लगता है ये ख़तरे बहुत नज़दीक होते जा रहे हैं।
और ये सब तब हो रहा है जब ह्यूमन राइट्स कमीशन जो है लगातार UP चीफ मिनिस्टर को लेटर लिख रहा है कि आप आप डिपोज करिए, उन्हें सम्मन कर रहा है और वो उसकी लगातार अवहेलना कर रहे हैं। तो ये ये भी दर्शाता है कि जो कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज़ हैं, जो रेगुलेटरी बॉडीज़ हैं, उनके उन्हें लेकर भी कोई इज्जत नहीं है उनके। तो एक तरीके से एक मानसिकता भी दर्शाती है कि हमें जो करना है हम वो करेंगे, आपको जो करना है आप कर लीजिए।
साथ ही साथ ये भी देखने को मिला है कि मुजफ्फरनगर के दंगों में जितने आरोपी थे सब पर से केस हटा लिया जा रहा है। अगर 2019 को नज़र में रखा जाए तो ये क्या दर्शा रहा है? क्योंकि एक तरफ जब मुजफ्फरनगर के दंगों को देखा जाए तो जाट और मुस्लिम्स के बीच जो एक यूनिटी थी उसे तोड़ने का काम किया था, इसीलिए किया गया था, वो कहीं वापस ट्रैक पे आ रही थी।
उसको ब्रेक किया, इसी के लिए किया गया था उनका।
तो ये क्या उसे इस पूरे मुद्दे को उस नज़रिए से देखा जा सकता है?
बिल्कुल, और मुझे लगता है कि 2019 की तैयारी में ये तमाम उस तरह के आ, काम कर रहे हैं जिससे कि पोलराइजेशन, एक खास सांप्रदायिक जो ध्रुवीकरण है उसको अंजाम दिया जाए। और आपने बिल्कुल सही कहा, मुजफ्फरनगर में जो केसेस थीं, 131 केसेस ये विड्रॉ करने जा रहे हैं और उसमें 12 या 13 जो हैं ऐसे केसेस हैं जो मर्डर्स की हैं, यानी हत्या की केस, उसको भी आप विड्रॉ कर रहे हैं बिना कानूनी कार्रवाई पूरी हुए बगैर। और इसके पहले उन्होंने स्वयं अपने ऊपर जो केसेस थी माननीय मुख्यमंत्री पर, उन केसेस को पहले विड्रॉ किया था। और दूसरी तरफ बीएचयू के छात्र नेता जो वहाँ के छात्र संघ के अध्यक्ष थे चंचल, मेरे मित्र भी रहे हैं, मुझसे उम्र में बड़े हैं, सीनियर थे, उनको एक दिन ऑल ऑफ सडन कई वर्ष बाद अचानक उनको जेल में डाल दिया गया। क्या साहब, आप तो यूनियन प्रेसिडेंट के रूप में आप पर जो एक केस था आज से इतने साल पहले, उसमें आपको जेल जाना पड़ रहा है। तो ये अजीब विरोधाभास है कि एक तरफ तो जो सत्ताधारी दल के लोग हैं, जो आरएसएस के लोग हैं, जो विश्व हिंदू परिषद, बजरंग दल, जितने खुराफाती संगठन हैं, इन सभी के लोगों पर जो केसेस पेंडिंग है कम्युनल राइट्स के या अन्य चीज़ों के, उनको तो आप विड्रॉ कर रहे हैं। और दूसरी तरफ जो सोशलिस्ट हैं, जो लेफ्टिस्ट हैं, जो डेमोक्रेट्स हैं, किसान हैं, मजदूर हैं, ट्रेड यूनियन के लोग हैं, उन पर पुरानी छोटी-छोटी केसेस जो हैं उनको आप बाकायदे उनमें उनकी गिरफ्तारी करा रहे हैं।
कुछ पे तो रासुका भी लगा रहे हैं, जैसे चंद्रशेखर,
एग्जैक्टली, जैसे चंद्रशेखर रावण जो वहाँ के सहारनपुर के दलित नेता हैं, उन पर लगाया गया।
बेल मिलने के बावजूद।
और एक और मैं आपको बताऊं कि देखिए, जो BJP शासित राज्य हैं, उत्तर प्रदेश जैसे, मध्य प्रदेश जैसे, इस वक्त पूरे देश में ये ये तो मोदी जी की सरकार है और उन्हीं का आंकड़ा है, उन्हीं सरकार का जो केंद्र केंद्रीय स्तर पर जो आंकड़ा आया 2016 तक का, उसमें पता है कि सबसे अधिक जो रेप हो रहे हैं मध्य प्रदेश में, और ये काफ़ी दिनों से रेप में नंबर वन है मध्य प्रदेश, जो BJP शासित राज्य है। लेकिन जो सेकंड स्टेट है वो उत्तर प्रदेश है। और रेप के मामले में जो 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 केसेज हैं टोटल देश में बारह दशमलव चार परसेंट पूरे देश की केसेज, चौदह दशमलव पाँच केसेज उत्तर प्रदेश में है। अब आप सोचिए, गैंग रेप के मामले में हरियाणा जो है और उत्तर प्रदेश दोनों एक दूसरे से कंपीट कर रहे हैं।
हरियाणा में दलित लड़कियों पर जो अत्याचार की घटनाएँ हैं, अगर रेट देखा जाए, अगर उनका औसत जो है संख्या देखी जाए तो पूरे देश में भयावह आंकड़ा पेश करता है। और हरियाणा की एक स्थिति और है, जब से BJP सरकार आई है कि सारे थानों को निर्देश दे दिया गया है कि वो केसेस दर्ज न करें, खासकर दलितों पर अत्याचार की, बलात्कार की, गैंग रेप करना पड़ता है, उनकी मजबूरी है। लेकिन बलात्कार की केसेज भी कई बार हरियाणा जैसे सूबे में उस तरह से नहीं रिपोर्ट होती हैं जैसे दूसरे स्टेट्स में होती हैं, जहां अन्य अन्य सोच या अन्य विचार की का शासन है या सरकारें हैं। उसकी वजह यह है कि वहाँ पर अभी भी बलात्कार को लेकर यह है कि एक शर्म लिहाज के लिए से एक अजीब तरह की मानसिकता लोगों में बना दी गई है कि कई लोग थाने में रिपोर्ट नहीं करते। तो हमारा ये कहना है कि जितने इस तरह के स्टेट्स है, राजस्थान एक ज़माने में कहा जाता था कि राजस्थान बहुत शांत इलाका है, भले ही फ्यूडल का हो, बड़े बड़े सामंत, बड़े बड़े ज़मींदार रहे हों, लेकिन अपेक्षाकृत शांत है। लेकिन आज हालत क्या राजस्थान की है? राजस्थान में कम्युनल टेंशन भयानक है। गौरक्षक जो दल है उनका उपद्रव और आतंक सबसे अधिक है। शंभू लाल रैगर वाली जो घटना है जिसमें अफराजुल नाम के एक मजदूर की हत्या कर दी थी उसने, और उस हत्यारे को जिस तरह से उसने वीडियो अपना बनवाया और जिस तरह से उसको पेश कराया गया और उसको मनी ऑर्डर और पैसा भेजने में आ, उसकी सहयोग के लिए तमाम इस तरह की शक्तियां जो सत्ता एग्जैक्टली, झंडे फहराए गए, सही कह रहे हैं आप।
इतना ही नहीं, कोर्ट में जाके झंडे भी फहराए जा रहे थे।
तो ये उस स्टेट को भी जो अपेक्षाकृत शांतिपूर्ण माना जाता है उसको भी इन लोगों ने इस तरह से अशांति, तनाव और कम्युनल वायलेंस के हवाले कर दिया। तो ये एक बहुत ही चिंताजनक स्थिति पूरे देश के लिए है।
भाजपा सरकारों को अगर देखा जाए तो लगातार ये ऐसे कानून भी ला रहे हैं जिसमें आप सवाल नहीं उठा सकते हैं। राजस्थान में कोशिश हुई मीडिया को गैग करने का, वहाँ उसे विड्रॉ करना पड़ा।
उसको विड्रॉ करना पड़ा।
मध्य प्रदेश में नया कानून ला रहे हैं कि आप राइट्स के बारे में बात नहीं कर सकते हैं। तो अगर सवाल ही नहीं उठेंगे तो जवाब ही नहीं देना पड़ेगा और अपनी मनमर्जी चलाई जा सकेगी।
देखिए, मध्य प्रदेश चूँकि चुनाव वहाँ पर होने वाला है, मुझे लगता है कि ये बहुत ही परेशान, बहुत ही घबराहट में है, क्योंकि विरोध इनका हो रहा है और अनेक फ्रंट खुल गए हैं। किसान आप जानते हैं मध्य प्रदेश में, सिर्फ महाराष्ट्र में नहीं, सिर्फ आंध्र में नहीं, सिर्फ कर्नाटक में नहीं, मध्य प्रदेश में भी किसानों का आंदोलन बहुत तेज़ है और कई हलकों में अलग-अलग संगठन आंदोलन कर रहे हैं, लेकिन उनका आंदोलन आप मंदसौर में देख लीजिए, दूसरे और इलाकों में देख लीजिए, तो आंदोलन बहुत तेज़ है। एक कोई संगठन जरूर नहीं है अभी तक उनका जिससे कि एक कोऑर्डिनेशन हो सके। तो इन चीज़ों से ये बहुत घबराए हुए हैं और हाल के जो बाई इलेक्शंस वहाँ हुए उसमें भी ये सामने नतीजा आया। तो मुझे लगता है कि यही कारण है कि वो ये नहीं चाहते कि इस तरह की चीज़ों पर असेंबलीज में सवाल उठाए जाएँ, कहीं और किसी फोरम पर सवाल उठाए जाएं। तो एक तरह से गैग, आई मीन लोगों की आवाज़ को बंद करने की कोशिश हो रही है। और ये चुनाव से पहले मुझे लगता है कि जैसे कोई बत्ती जब बुझने को होती है, जब तेल ख़त्म होना होता है तो वो बहुत भभकने लगती है। तो ये एक तरह की राजनीतिक भभक है BJP की।
2019 में लोकसभा चुनाव है। आपने जैसे कहा कि जो प्रतिरोध के स्वर हैं वो भी काफ़ी तेज़ हो रहे हैं।
जी।
राजस्थान, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, हिमाचल में एक बड़ा मूवमेंट होने वाला है। तो क्या एक वैकल्पिक राजनीति की जो जो स्टेज है, क्या वो तैयार हो रहा है 2019 के लिए, या हमें फिर से भाजपा और कांग्रेस के बीच में ही एक लड़ाई देखने को मिलेगा और उसमें भाजपा सीधा सीधा जीतती नजर आ रही है?
आ, मुझे लगता है कि अनेक स्टेट्स ऐसे हैं जहां ये बात सही है कि कांग्रेस BJP के बीच में लड़ाइयां हैं, लेकिन अनेक स्टेट ऐसे हैं जहां वहां के क्षेत्रीय दल हैं, ऐसे भी दल हैं जो राष्ट्रीय दल हैं, आ, और और उनकी उनकी जो आ, उनका जो सामाजिक राजनीतिक प्रभाव का इलाका है वो क्षेत्रीय है या कई स्टेट्स में है। आ, तो एक एक ज़माने में जो थर्ड फ्रंट कहा जाता था, उस तरह की एक ब्रॉडर जो यूनिटी है वो भी हो सकता है कि निकट भविष्य में उभरती नजर आए। मैं नहीं जानता कि उसका नतीजा क्या होगा, उसकी तस्वीर कैसी होगी, उसका प्रारूप कैसा होगा, लेकिन मेरा ये मानना है कि भारत जैसे विविधता भरे देश में जहां अलग-अलग राजनीतिक स्थितियां हैं, अलग-अलग राजनीतिक चेतना के लेवल हैं, सांगठनिक और राजनीतिक दलों के अलग-अलग प्रभाव क्षेत्र हैं, वहाँ एक ढंग का विकल्प नहीं हो सकता है कि एक ही आ, कोई ताकत BJP का मुकाबला करे या BJP एक ही किसी ताकत से लड़े, ऐसा नहीं है। अब देखिए, जम्मू कश्मीर एक सरहदी सूबा है, आ, वहाँ पर ये लोग सत्ता में हैं। मुफ्ती मोहम्मद सईद साहब की पार्टी, महबूबा मुफ्ती उनकी बेटी इस समय मुख्यमंत्री हैं। अब जब तक सईद साहब जीवित थे तब तक इनकी दाल नहीं उतनी गलती थी, लेकिन चूंकि जम्मू हलके में इनकी पार्टी मजबूत है और उसकी सीटें ज़्यादा आई हैं, वहाँ पर एक घटना अभी हाल में घटी जो जम्मू संभाग के कठुआ ज़िले में, वहाँ एक बकरवाल कम्युनिटी है जो आ, आ, मुस्लिम कम्युनिटी है, उसकी आठ नौ साल की एक बेटी के साथ बलात्कार के बाद उसको मर्डर किया गया, उसकी हत्या कर दी गई। कई दिनों बाद उसकी डेड बॉडी बरामद की गई। नॉर्मल कोर्स में जो होता है पुलिस ने वही किया। महबूबा ने इसको बहुत ही सीरियसली लिया शुरू में, और लेकिन उस पर दबाव पड़ने लगा कि नहीं साहब ऐसा नहीं होना चाहिए, वैसा नहीं होना चाहिए। और सबसे अचरज की बात प्रांजल ये है कि इसी धारा के लोग जिनकी बात हम कर रहे हैं, वो अपने भगवा के साथ तिरंगा झंडा लेकर के और हत्यारे और बलात्कारी के पक्ष में जुलूस निकालने लगे। इसके लिए उन्होंने एक लोकल ऑर्गेनाइजेशन फ्लोट कर लिया, एकता मंच, और उसके जरिए इन लोगों ने पूरे कठुआ जिले में, खासकर हीरानगर के इलाके में, कठुआ, मैं वो पूरा इलाका मेरा घुमा हुआ है।
हिंदू एकता मंच,
मैं आपको बताऊं, पूरे इलाके में कम्युनल टेंशन क्रिएट कर दिया। जिन लोगों के बीच में कभी इस तरह का कम्युनल टेंशन नहीं रहा, सोच नहीं रही, क्योंकि वहाँ के बकरवाल हों, गुजर हों, वो मुसलमान भी हैं, कुछ हिंदू भी हैं, लेकिन ज़मीन का मामला था, ज़मीन इन लोगों को खाली करानी थी, हड़पना था, इसलिए बकरवाल लोगों को कैसे भगाया जाए इसके लिए एक निशाना चुना गया, एक हीनियस क्राइम कराया गया और उसके पक्ष में उतर गए, मंत्री तक बोलने लगे, संगठन मंत्री इनका बोलने लगा। तो इस तरह से कानून व्यवस्था का जो प्रश्न है, इनके लिए कितना कि, किस चश्मे से ये देखते हैं उसको, मुझे हंसी आती है जब ये कहते हैं कि हम अच्छे दिन लाएंगे, हैं? अब तो ये लोग कहने लगे हैं कि भाई वो बुरे दिन वापस लौटा दो, ये ख़त्म हो गया तुम्हारा अच्छे दिन का दुस्वप्न।
शुक्रिया उर्मिलेश। 2019 में क्या होता है ये तो अभी कहना बहुत मुश्किल होगा, पर एक बात तो बहुत साफ है कि जो प्रतिरोध के स्वर हैं वो अभी और तेज़ होंगे। अगले हफ्ते हम एक नए मुद्दे के साथ आपसे फिर चर्चा करेंगे। धन्यवाद।
शुक्रिया।
न्यूज़ क्लिक देखने के लिए धन्यवाद।